Congress के लिए कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा। Rahul Gandhi दावा कर रहे हैं कि लोग उनके साथ जुड़ रहे हैं, लेकिन Congress के नेता Congress के खिलाफ बगावत कर रहे हैं, जिससे Congress की आफत बढ़ सकती है। दर्शकों, Haryana Congress में धड़ेबंदी और नाराजगी सार्वजनिक होने लगी है। जिस तरह से Hooda परिवार ने Haryana Congress को हाईजैक किया है, उस कारण से Haryana Congress के नेताओं में विकराल नाराजगी है। समझने की जरूरत है कि जिस तरह से Haryana Congress में पहले ही मतभेद नजर आ रहे थे, कुमारी शैलजा और Hooda गुट में, उसके बाद ये नई नाराजगी Haryana Congress में नया मोड़ लेकर आएगी। Congress आपसी जूतम पैजार की वजह से ही डर डर कर टिकट घोषित कर रही है, जिसकी वजह से स्थानीय नेताओं में भी नाराजगी है और उम्मीदवारों में भी असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि कब टिकट का ऐलान होगा और कब वो तैयारी या बगावत करेंगे। आखिर कौन से नेता है नाराज और भाजपा में Congress के आंतरिक कलेश पर किस तरह से चुटकी ली, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि Haryana विधानसभा चुनाव को लेकर Congress द्वारा जारी की गई बत्तीस प्रत्याशियों की सूची के बाद पार्टी के अंदर घमासान मचा हुआ है। डॉक्टर कपूर सिंह नरवाल और राजेश जून के बाद अब जीता Hooda ने भी बगावत कर दी है। जीता Hooda को पूर्व सीएम Bhupendr Singh Hooda का करीबी माना जाता रहा है। वो बड़ौदा विधानसभा सीट पर अपना दावा ठोक रहे थे, लेकिन Congress ने यहां से विधायक इंदुराज सिंह नरवाल को उम्मीदवार बना दिया। टिकट न मिलने से नाराज जीता ने Congress पर राजनीतिक हत्या का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि टिकट को लेकर मेरी बात भूपेंद्र Hooda से नहीं हुई थी, मैं उनको बाप की तरह मानता हूं, मैं उनके सामने कम ही बात करता हूं, वो इसलिए क्योंकि वो मेरे पिता के अच्छे मित्र हैं। मैं Deependra Hooda को अपना भाई मानता हूं, लेकिन इस चुनाव में Deependra Hooda के भाई का गला काटने का काम किया गया। उधर भाजपा ने इस पूरे मामले पर चुटकी लेते हुए एक्स पर एक पोस्ट शेयर करते हुए लिखा कि बाबू बेटे ने धोखा किया और जीता Hooda की बजाय सिर्फ भालू पर ही भरोसा किया। जीता Hooda श्री कृष्ण Hooda के बेटे हैं। श्री कृष्ण Hooda Haryana की किलोई और बरोड़ा सीट से छह बार विधायक रह चुके हैं। उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ छियानवे और दो हज़ार पाँच में वो किलोई के विधायक रहे। इसके बाद श्री कृष्ण Hooda ने दो हज़ार पाँच में तत्कालीन मुख्यमंत्री Bhupendr Singh Hooda के लिए किलोई सीट को छोड़ दिया था। आपको बता दें कि फिर उन्होंने बड़ौदा विधानसभा सीट से दो हज़ार नौ, दो हज़ार चौदह, दो हज़ार उन्नीस में विधायक बनने की भी हैट्रिक लगाई। श्री कृष्ण Hooda पूर्व सीएम Bhupendr Singh Hooda के बहुत ही अच्छे दोस्त और करीबी रहे हैं। यही वजह है कि जीता Hooda बड़ौदा से टिकट की दावेदारी कर रहे थे। साथ ही कई राजनीतिक विशेषज्ञ मान रहे थे कि Congress इस बार जीता को ही टिकट देगी, लेकिन Congress ने उनको टिकट न देकर सभी को चौंका दिया। तो वहीं आपको बताते चलें कि Haryana Congress की लिस्ट पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली ने भी तंज कसा। उन्होंने कहा कि अभी सिर्फ बत्तीस उम्मीदवार उतारे हैं, कुछ जेल में हैं, कुछ पर मामले चल रहे हैं। आने वाली लिस्ट में देखिए कौन-कौन होता है।
जेल से जो चुनाव लड़ेंगे उनको कानून के मुताबिक सारी प्रक्रिया पूरी करनी पड़ेगी। आपराधिक छवि के लोगों को मैदान में उतारा है, इससे पता चलता है कि Congress के पास उम्मीदवार नहीं है। Haryana में Congress के प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी होने के साथ ही विकेट गिरनी शुरू हो गई है। बड़ौदा विधानसभा क्षेत्र से Congress टिकट के दावेदार रहे पूर्व सीएम Bhupendr Singh Hooda के करीबी डॉक्टर कपूर सिंह नरवाल ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। दोस्तों, जिस तरह से Haryana Congress में बगावत की आग जल रही है, उसको देखकर तो ऐसा ही लगता है कि Congress की ख्याली जीत भी इसी में भस्म हो जाएगी। Bureau report, OMH News.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।